वहीं आम चुनाव की तारीखें घोषित करने में देरी के ऊपर अब नतीजे मई के आखिर तक खींच जाने को लेकर अब सवाल उठने लगे हैं। पिछले दो लोकसभा चुनाव की तारीखें और घोषणा को देखते हुए देर तो हुई है और 2009 में चुनाव आयोग ने आम चुनाव की तारीखें 2 मार्च को और 2014 के चुनाव की घोषणा 5 मार्च को हुई थी। आमतौर पर मार्च के प्रथम सप्ताह में तारीखों की घोषणा हो जाती थी। कांग्रेस ने इस आयोग की ओर से देरी पर सवाल उठाए हैं। कांग्रेस नेता राजस्थान के सीएम ashok gehlot का कहना है कि तारीख घोषित करने को लेकर आयोग पर दबाव सरकार का बना था। उनका कहना है कि पहले 8 को और फिर 9 मार्च को इसकी घोषणा हो जानी थी, लेकिन जब प्रधानमंत्री के सभी कार्यक्रम और घोषणाएँ समाप्त तो हो गईं, उसके बाद आयोग ने तारीखें घोषित की है। इस बीच पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस ने राज्य में सात चरणों में लोकसभा चुनाव कराए जाने की चुनाव आयोग की घोषणा पर यह कहकर विरोध जाहिर किया कि मतदान की लगातार तारीखों से लोगों पर दबाव पड़ेगा। तृणमूल नेता फिरहाद हकीम ने रमजान के महीने में चुनाव कराए जाने पर भी सवाल उठाए हैं और कहा है कि रमजान में मुस्लिम पूरे दिन भूखे रहते हैं। रमजान इस साल मई जून में पड़ेगा। फिरहाद हकीम ने कहा कि बंगाल में चुनाव पाँच या सात या फिर चौदह चरण में हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। लोगों के दिलों में ममता बनर्जी के लिए खास जगह है। चुनावों के लंबा खिंचने से लोगों पर बेवजह दबाव बढ़ेगा।